हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम एनालिसिस करने वाले हैं निफ्टी 50 का। यहाँ पे आपको 15 मिनट का टाइम फ्रेम दिखाई दे रहा है। कल मैंने आपको क्या बताया था कि यहाँ पे एक पैटर्न फॉर्म हो रहा है, ये चीज आपको समझाई गई थी। अगर ब्रेकआउट मिला, प्राइस ऊपर सस्टेन किया तो आपको मिलेगी बाइंग अपॉर्चुनिटी। वहीं पे अगर ब्रेकडाउन मिला, प्राइस नीचे सस्टेन किया तो आपको मिलेगी सेलिंग अपॉर्चुनिटी। तो यहाँ पे ब्रेकडाउन मिला है, आपको अच्छी खासी सेलिंग अपॉर्चुनिटी मार्केट में दिखाई दी है। मैंने आपको ये भी समझाया था अगर इसका ब्रेकडाउन मिलेगा तो मार्केट इस जोन में सपोर्ट लेता हुआ आपको नजर आएगा। इसके पीछे मैंने आपको लॉजिक भी एक्सप्लेन किया था कि यहाँ पे आपको 17 का डे लो भी देखने को मिल रहा है और 16 का डे हाई भी आपको देखने को मिल रहा है। अगर आप देखेंगे मार्केट ने इसी जोन में सपोर्ट लेके आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया है। तो यानी कि आज मार्केट ने हमें दो चीजें बताई है, दो खास इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में बताया है जिनकी हमारी कल पे भी नजर होनी चाहिए। पहला क्या, उससे पहले हम एक चीज और समझ लेते हैं। मार्केट ने चलो इस जोन में तो सपोर्ट ले लिया, ये तो क्लियर हो गया। अगर 18 का आप ऑब्जर्वेशन कर रहे हो तो जो हमारा 17 का डे हाई है, इसी जोन पे मार्केट ने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया है, दो बार रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया है। एक तो शुरुआत में ही रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया था, फिर वापस से गिरावट दिखाई, फिर मार्केट अपने लास्ट टाइम में आया तब भी यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया। यानी कि दो लेवल यहाँ से निकल के काफी इंपॉर्टेंट आ जाते हैं, जिनका अगर ब्रेकआउट मिल जाता है या ब्रेकडाउन मिल जाता है तो हमें एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकती है। फिलहाल मार्केट इस जोन में खड़ा है, तो पहला तो लेवल हमारे लिए यही इंपॉर्टेंट है। अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है तो 17 के डे हाई का भी आपको ब्रेकआउट मिल रहा है, साथ ही साथ 18 के डे हाई का भी आपको ब्रेकआउट मिल रहा है। और सिर्फ इतना ही नहीं, जो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस क्रिएट हो रहा है आपको इसका भी ब्रेकआउट मिल रहा है। इस सिचुएशन पे ऊपर की तरफ क्या लेवल रहेंगे वो हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पे दूसरी समझने वाली बात यह है कि हमें मार्केट इस जोन में रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करते हुए नजर आ रहा है। अगर यहाँ से मार्केट गिरावट दिखाता है या नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, किसी भी सिचुएशन में हो सकती है, वो गैप डाउन ओपनिंग हो सकती है या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट नेगेटिव मोमेंटम दिखा सकता है। दोनों ही सिचुएशन में जो हमारा सपोर्ट बनेगा, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो हमारा सपोर्ट बनेगा वो 16 का हाई मान लो आप, या 17 का लो मान लो, या फिर 18 का लो मान लो। ये जो तीनों चीजें हैं ये एक ही जोन में क्रिएट हो रही है, यानी कि 17,850 का ये जोन है, ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के रूप में दिखाई देगा।
पहले ये लेवल हमारे लिए रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था 16 को, 17 को इसका ब्रेकआउट मिल चुका था तो ये सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है, और 18 को भी यानी कि आज के दिन भी इसने सपोर्ट की तरह ही एक्ट किया हुआ है। क्योंकि हम जानते हैं अगर कोई हमारा रेजिस्टेंस जोन है उसका ब्रेकआउट मिलता है तो आपको सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिखाई देता है। जितना मजबूत ये रेजिस्टेंस रहेगा उतना ही मजबूत ये हमारे लिए सपोर्ट बन जाएगा। उम्मीद है जो चीजें मैंने आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश की है वो आपको सारी अच्छे तरीके से समझ में आई होगी। खासकर मोटा मोटा अगर इन सारी चीजों को कंक्लूड कर दिया जाए और एक कंक्लूजन पे पहुंचा जाए तो बस मैं आपसे ये कहूंगा आपके लिए यहाँ पे दो लेवल इंपॉर्टेंट हैं। पहला तो है ये रेजिस्टेंस जोन, अगर इसका ब्रेकआउट मिला और वॉल्यूम अच्छा रहा तो आपको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मार्केट में मिल सकती है। दूसरा रहेगा अगर मार्केट ने नेगेटिव मोमेंटम दिखाया तो इस जोन में मार्केट सपोर्ट लेगा। यहाँ पे 16 का डे हाई भी है, 17 का डे लो भी है और 18 का डे लो भी है। 17,850 का लेवल है। मार्केट इस जोन में आपको सपोर्ट लेता हुआ नजर आएगा। अगर इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो आपको फिर से एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, एक अच्छी एंट्री मिल सकती है अगर वॉल्यूम भी इसके साथ अच्छा है। चीजें क्लियर है यहाँ तक। अब हम चलते हैं सीधे ही प्राइस एक्शन की मदद से सपोर्ट रेजिस्टेंस हमें कहाँ पे नजर आ रहा है। देखो ये चीजें जो मैंने समझाई है समझ में ना ही हो तो एक बार फिर जाके देखना, तब भी समझ में ना आए तो आप कमेंट कर देना। यहाँ पे अगर हम पहला डिस्कशन करें, अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है या फिर फ्लैट ओपनिंग देके मार्केट आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है। अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे जो हमने कल आपको जो जोन समझाए हैं, जो लेवल समझाए हैं, वे ही आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, लगभग लगभग सभी वे ही लेवल है, क्योंकि मार्केट की क्लोजिंग वहीं पे हुई है जहां पे 17 को हमें क्लोजिंग देखने को मिली थी, लगभग लगभग वहीं पे ही उसी जोन में जो हाई बना था 17 को, उसी जोन में यहाँ पे हमें क्लोजिंग देखने को मिल रही है। तो इसलिए अगर गैप अप ओपनिंग हुई है, फ्लैट ओपन होकर मार्केट ने पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया तो 18,000 हमारा पहला लेवल होने वाला है रेजिस्टेंस के रूप में जो काम करेगा। यहाँ पे हम ज्यादा टाइम नहीं लगाने की, मैं जल्दी जल्दी आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ क्योंकि उम्मीद है आपने कल वाली वीडियो जरूर देखी होगी। अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है फिर जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है यह आपके लिए रहेगा यहाँ पे 18,100, जो अगला रेजिस्टेंस रहने वाला है ये 18,100 के रूप में आपको यहाँ पे दिखाई देगा। आपकी उस लेवल्स पे नजर होनी चाहिए। यहाँ तक चीजें क्लियर होती हुई आपको साफ-साफ नजर आ रही होगी। अब यहाँ पे हम एक और इंटरेस्टिंग चीज का डिस्कशन करते हैं। अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है, फिर फ्लैट ओपन देके मार्केट आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, इन दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें यहाँ पे सपोर्ट नजर आ रहा है ये 17,850 पे हमें यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल रहा है। अब इस लेवल का डिस्कशन करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है मेरे हिसाब से, क्योंकि ये आपको डिटेल में समझाया गया है सारी चीजों के साथ। क्लियर है यहाँ तक? अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है फिर जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है 17,750 पे हमें यहाँ पे सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पे भी आपके साथ डिस्कशन किया गया है, मैं एक आपको हल्की सी झलक बता देता हूँ। 16 को आपको बताया गया था कि इस जोन में हमें क्या देखने को मिल रहा है, इस जोन में हमें यहाँ पे एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है।
जो कि यहाँ पे हमारा एक पैटर्न भी क्रिएट हो रहा था। अगर आप 16 को ऑब्जर्व करेंगे तो आपको यहाँ पे एक पैटर्न भी क्रिएट होता हुआ हमने बताया था, नीचे सपोर्ट ऊपर रेजिस्टेंस। तो क्लियर है। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और डिस्कशन करते हैं आपके लिए सबसे इंटरेस्टिंग चीज का, जो कि हमारा नो ट्रेडिंग जोन। इसे भी आपको ध्यान से समझना पड़ेगा। यहाँ पे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है। ऊपर लेवल लाइन की बात करेंगे 17,967 की है, वहीं नीचे लेवल लाइन की बात करेंगे 17,906 की है। ऊपर आपको यहाँ पे डे हाई दिखाई दे रहा है, नीचे आपको लगभग वही जोन क्रिएट हो रहा है जो हमने आपको कल बताया था, लेकिन मोटा मोटा आप मान के चल सकते हैं 17,900 पे आपको यहाँ पे एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है। जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई देता है, आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए, आपको मार्केट को जस्ट ऑब्जर्व करना चाहिए। और अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकआउट तो आपको ध्यान रखना है 17 के डे हाई का ब्रेकआउट मिल रहा है, 18 के डे हाई का ब्रेकआउट मिल रहा है, और साथ ही साथ जो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन क्रिएट हुआ था आपको इसका भी ब्रेकआउट मिल रहा है। तो आपके लिए यहाँ पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकती है अगर वॉल्यूम अच्छा खासा है। वहीं पे अगर देखिए, अगर आपको मिलता है इसका ब्रेकडाउन उस सिचुएशन पे जो 18 का लो है या 17 का लो है या 16 का जो हाई है, ये जो जोन क्रिएट है ये आपके लिए पहला सपोर्ट का काम करेगा, जहां पे 17,850 पे सपोर्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, फिर मैंने आपको बताया 17,750 पे आपको अगला सपोर्ट जोन यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ तक चीजें क्लियर होगी। अब एक नजर हम पिवट पॉइंट पे भी डाल लेते हैं कि पिवट पॉइंट की मदद से ऊपर की तरफ हमें क्या लेवल नजर आ रहे हैं, नीचे की तरफ क्या लेवल नजर आ रहे हैं, इनका भी डिस्कशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे हमने पिवट पॉइंट लगाया हुआ है। अगर निफ्टी 50 में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने के लिए मिलता है, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 17,995 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है ऐसी स्थिति में जो हमें अगला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 18,047 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है जो उससे अगला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 18,082 पे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें अगर आपको निफ्टी 50 में नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिलता है, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 17,914 पे नजर आ रहा है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है, दूसरा सपोर्ट बताने से पहले मैं आपको बता दूं ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपको होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें सेकंड सपोर्ट नजर आ रहा है 17,864 पे नजर आ रहा है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिला, अगला सपोर्ट हमें 17,832 पे देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे एक नजर हम ऑप्शन चेन पे भी डाल लेते हैं।
दोस्तों, अगर आप अपनी नॉलेज को इंक्रीज करना चाहते हैं तो आप हमारी Website पे विजिट कर सकते हैं। Website का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पे जाके चार्ट पैटर्न्स और कैंडलस्टिक पैटर्न से रिलेटेड जाके कंटेंट पढ़िए, देखिए वीडियो को। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे ने ऑप्शन चेन 18 अगस्त की हमने एक्सपायरी सिलेक्ट कर रखी है। कॉल की साइड हम देखने वाले हैं रेजिस्टेंस, पुट की साइड हम देखने वाले हैं सपोर्ट। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो 18,000 पे एक रेजिस्टेंस हमें नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे 105.5 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। और 18,000 काफी इंपॉर्टेंट लेवल है, ये आपके साथ डिस्कस किया गया। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है फिर आप देखेंगे 18,100, जहाँ पे 63.5 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। वहीं पे बात करें सपोर्ट की तो 17,900 पे आपको एक सपोर्ट नजर आ रहा है, जहाँ पे आप देखेंगे 74.6 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है फिर आप देखेंगे 17,800, जहां पे आपको 60.7 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों, Website पे जरूर विजिट कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा अगर आप इस वीडियो पे, इस चैनल पे नए हैं। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.